कुछ और एग्जाम्पल्स भी देख लेते हैं चलो अपन। अब इस एग्जाम्पल में अपन लेते हैं, चलो एक यदि ये लिया जाए और एक ये यदि लिया जाए, कुछ आपको ध्यान आता है? इनके common name बड़े इंपॉर्टेंट है। ये एक्चुअली विसिनल है और ये कौन सा है? जेमिनल। आपको याद आ गया होगा, विसिनल मतलब दोनों क्लोरीन जो लगे हैं वो पड़ोसी कार्बन पे लगे हैं, और जेमिनल मतलब दोनों क्लोरीन एक ही कार्बन पे लगे हैं। इसका यदि common name की बात करो आप इन दोनों के, इसका common name आपको ध्यान आ रहा है, ये है इथाइलीन क्लोराइड। और इसका common name क्या था? इसका था इथाइलिडीन, इथाइलिडीन डाइक्लोराइड। ये इनके common name है। पर मुझे बताना ये है आपको कि देखो इनका स्केलेटन सेम है पर क्लोरीन की पोजीशंस अलग अलग है। इसमें क्लोरीन फर्स्ट और सेकंड कार्बन पे, इसके क्लोरीन दोनों फर्स्ट कार्बन पे, इसलिए ये भी पोजीशन आइसोमर्स के एग्जाम्पल हो गए। अब एक और एग्जाम्पल लेते हैं अपन, एक ये है, इसके ये है और एक है, इसका नाम क्या होता है आपको ध्यान में है? ये है ब्यूटेन नाइट्राइल। और इसी के साथ एक और लें अपन यदि, तो स्ट्रेट चेन ये वाली है। आपको पता है कि हमें CN का कार्बन काउंट करना रहता है और वो पेरेंट चेन का पार्ट बनता है। ये यहाँ पे ब्रांच हो गई, तो इसको क्या कहेंगे अपन? यहाँ पे ये स्ट्रेट चेन है, मतलब ये इसका नाम क्या है? 2 मिथाइल प्रोपेन नाइट्राइल। अब इसको यदि देखोगे तो इसका क्या आ रहा है हमारे पास? मैजिक नंबर 40। इसका मैजिक नंबर क्या आ रहा है? 31। इसलिए ये एक दूसरों के क्या कहलाएंगे? ये एक दूसरों के चेन आइसोमर्स कहलाएंगे। ये एक दूसरे के पोजीशन आइसोमर्स नहीं है, ये एक दूसरों के चेन आइसोमर्स हैं। वैसे यदि हम और बात करें ये, ये और ये एक दूसरों के क्या कहलाएंगे? ये 1,2 डाइक्लोरो है, ये 1,3 डाइक्लोरोबेंजीन है, ये 1,4 डाइक्लोरोबेंजीन है। मतलब आपके पास सब में एक रिंग है और दो ब्रांचेस हैं, तो आप क्या कहोगे इनको? They are called position isomers, they are position isomers. Ring के ऊपर दो ब्रांचेस, सभी में रिंग के ऊपर दो ब्रांचेस है, इसे they are called position isomers. पर यदि मेरे पास ऐसा एक केस होता, ये क्रेसॉल होता और इसके साथ ये होता, तो हम इनको पोजीशन आइसोमर नहीं कह सकते। They are not position isomers, they are not position isomers, क्योंकि इसमें रिंग पे दो ब्रांचेस है, इसमें रिंग में एक ही ब्रांच है, तो ये एक दूसरे के पोजीशन आइसोमर्स नहीं कहला सकते हैं। Is that clear? तो हमें बात समझ में आ गई कि पोजीशन आइसोमर्स में सिर्फ किन किन की पोजीशन अलग होती है, इससे वो पोजीशन आइसोमर्स कहलाते हैं। या तो किसी सब्स्टिट्यूएंट की पोजीशन अलग है, या फंक्शनल ग्रुप की पोजीशन अलग है, या मल्टीपल बॉन्ड्स की पोजीशन अलग होगी, तो ही वो पोजीशन आइसोमर्स कहलाएंगे। नहीं तो स्केलेटन सेम हुआ यदि, तो फिर वो चेन आइसोमर्स कहलाएंगे। तो अब अपन नेक्स्ट ले लेते हैं रिंग चेन और functional isomers. Such isomers are differentiated. They are differentiated. They are differentiated in cyclic and open chain structures. They are differentiated in cyclic and open chain structure. They may have different functional groups and their degree of unsaturation is same. Their degree of unsaturation Is same. Now I don't think I need to explain cyclic and open chain structure. I need not explain the functional group, which we have already done in nomenclature. So let me explain what is degree of unsaturation. Actually, degree of unsaturation is the number of degree of unsaturation is number of hydrogen molecules required, number of molecules required to convert the formula of the given compound into the formula of an open chain saturated hydrocarbon. Saturated hydrocarbon. Now what does it mean? इनके मीनिंग देखते हैं अपन। चलो फर्स्ट केस लेते हैं, एग्जाम्पल से अपन बात करें तो फर्स्ट एग्जाम्पल अपन लेंगे, जो different type of ring chain isomers होते हैं ना, उनका फर्स्ट केस अपन लेंगे, वो कहलाएगा alkene and cycloalkane. Alkene and cycloalkane. This is alkene, this is not alkyne. Alkene and cycloalkane. Alkene और साइक्लोएल्केन का जनरल फॉर्मूला जो होगा वो क्या होगा? CnH2n। मतलब यदि मेरे पास ये साइक्लोप्रोपेन है तो फिर मेरे पास है, इसमें भी इसका फॉर्मूला है C3H6, इधर भी आप देखो C3H6, दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, पर एक रिंग के फॉर्म में है और एक unsaturated alkene, this is unsaturated compound. तो आप देखो एक साइक्लोएल्केन एक एल्कीन है। अब बात इस पे आ रही है कि इनके डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन क्या है। यदि 3 कार्बन है तो मैं 3 कार्बन का हाइड्रोकार्बन में कन्वर्ट करूं तो C3H8, मतलब मुझे एक H2 डालना पड़ेगा। एक H2 डालूं तो 3 कार्बन का सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बन जाएगा। और इसमें भी यदि मैं एक H2 डालूंगी तो ये C3H8 हो जाएगा। हमें पता है ये क्या है, ये है किसके फॉर्मूले, ये है प्रोपेन के फॉर्मूले। तो इसमें डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन दोनों का 1 1 है। एक हाइड्रोजन मॉलिक्यूल डालने से हम इसके फॉर्मूले और इसके फॉर्मूले दोनों को हम प्रोपेन के फॉर्मूले में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसका सेकेंड केस जो होगा वो क्या होना चाहिए, ये होगा alkyne and cycloalkene, alkyne and cycloalkene. अब यदि इसका मतलब इसका जनरल फॉर्मूला हो गया CnH2n-2। तो हम यदि यहां पे एक केस ले लेते हैं, यदि ये मेरे पास 4 कार्बन वाला केस है तो मेरे पास एक ऐसा केस भी हो सकता है। इसमें भी यदि मैं प्रॉपर नंबर ऑफ हाइड्रोजन डाल दूं CH3, यहाँ पे हम डाल दे CH2, यहाँ पे एक भी नहीं डलेगा, यहाँ पे एक डलेगा, तो ये फॉर्मूला क्या है C4H6, और इधर भी आप देखो C4H6, C4H6, और इसमें यदि मैंने 2H2 डाला तो ये बन जाएगा C4H10, और इसमें भी यदि मैंने 2H2 डाला तो ये बन जाएगा C4H10। तो दोनों में ही यदि मैंने 2H2H2 डाले तो वो ऐसे फॉर्मूले में कन्वर्ट हो जाएंगे जो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के हैं। इससे दोनों का ही डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन जो है वो 2 है। इसका भी अनसैचुरेशन, डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन 2, इसका भी 2, इसका 1 तो इसका भी 1। तो अभी जो मैंने आपको यहाँ पे लिखा था कि दोनों का डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन सेम होना चाहिए और एक साइक्लिक स्ट्रक्चर होना चाहिए और एक ओपन चेन स्ट्रक्चर होना चाहिए। इसकी एक और पॉसिबिलिटी अपन ले लेते हैं। एक और केस हो सकता है जहां पे हम कह सकते हैं कि हमारे पास एल्कीनॉल एंड साइक्लिक ether हो। एल्कीनॉल फॉर एग्जांपल हमने एक साइक्लिक ether लिया, यदि ये हो गया तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, 3 कार्बन ये O। अब मेरे पास 3 कार्बन का ही यदि मैं इसका फॉर्मूला क्या हुआ देखो, 3 carbon 2 3 4 5 6 H6O। दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, पर आप देख रहे हो फंक्शनल ग्रुप अलग अलग है। इसका फंक्शनल ग्रुप ether है, ये एक ether है, साइक्लिक ether है, और ये एल्किनॉल है, इसमें डबल बॉन्ड भी है और OH भी है। दोनों का फंक्शनल ग्रुप अलग है, पर दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है और इनका डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन भी सेम होगा। इसका डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन क्या होगा, यहाँ पे अपने पास एक रिंग है, ऐसे भी हम लोग गिनते हैं, एक रिंग के लिए एक डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन और एक डबल बॉन्ड के लिए भी एक degree of unsaturation. Degree of unsaturation यहाँ पे 1, डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन यहाँ पे भी 1। यदि मैं एक H2 डालूंगी तो ये सैचुरेटेड कंपाउंड में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका मतलब इसमें यदि मैं C3H6O plus H2 कर दूं तो क्या बनेगा, ये C3H8O। और यहां पे भी यदि मैं 2H2 डाल दूं तो क्या बनेगा, यदि इसमें भी मैं यहाँ पे 2H2 डाल दूं, एक H2 डाला है, यहाँ पे भी एक H2 डाल दूं तो ये बनेगा C3H8O। C3H8O का सैचुरेटेड ether क्या हो जाएगा, CH3 CH2O CH3। और इसका अल्कोहल क्या हो जाएगा, CH3 CH2 CH2OH। मैं ये चीजें आपको फिर से एक्सप्लेन कर देती हूँ कि मैं एक्चुअली बताना क्या चाहती हूँ। यहाँ पे एक नई चीज जो मैंने बताने की कोशिश की वो है कि डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन हमने हाइड्रोजन ऐड करके भी देख लिया कि हमने इस मॉलिक्यूलर फॉर्मूले को saturated linear saturated straight chain compound में भी कन्वर्ट करना था, तो एक हाइड्रोजन मुझे यहां लगा और इसमें भी मुझे एक हाइड्रोजन लगा। इसके अलावा डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन हम ऐसे भी निकालते हैं, एक रिंग है तो एक डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन होता है, और यदि एक पाई बॉन्ड है तो उसके लिए भी डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन एक ही होता है। तो ये एक नई बात मैंने आपको बताई। यहाँ पे जो हमने कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हैं वो है डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन, मतलब मैं उस कंपाउंड में कितने हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स डालूं तो वो कन्वर्ट हो जाएगा एक सैचुरेटेड स्ट्रेट चेन कंपाउंड में। इसके अलावा डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन हम ऐसे भी देखते हैं, जितने पाई बॉन्ड्स होते हैं वो भी डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन कहलाते हैं, और जितनी रिंग्स होती हैं वो भी डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन कहलाती हैं। तो एक केस हमारे पास हो गया एल्किनॉल और साइक्लिक ether. ये आपको एक एग्जांपल से मैंने बता दिया कि एक साइक्लिक होना चाहिए और एक स्ट्रेट चेन होना चाहिए, तो ये केस भी बन जाएगा रिंग चेन आइसोमर। एक और केस बन सकता है, यदि मैं ले लूं एल्डिहाइड और एल्डिहाइड के साथ में ले लूं साइक्लिक ether. फॉर एग्जाम्पल यदि मेरे पास है CH3 CH2 CH2 CH double bond O, ये एल्डिहाइड है, और इसके साथ में ले लूं फिर वही यहाँ पे 1 2 3 4 कार्बन थे, यहाँ पे भी 1 2 3 4 कार्बन है। इसका फॉर्मूला हो गया C4H8O। इसका फॉर्मूला भी आप देख लो C4H8O। एक साइक्लिक ether है, एक एल्डिहाइड है। इसका भी यदि आप डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन देखोगे तो डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन यहाँ पे 1 और यहाँ पे भी डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन 1, जबकि फंक्शनल ग्रुप अलग अलग है। तो आपको अभी बताया था कि रिंग चेन तब बोलेंगे जब एक ओपन चेन स्ट्रक्चर होगा, रिंग होगा, दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होगा, दोनों के फंक्शनल ग्रुप अलग अलग हो सकते हैं और हैं, दोनों के फंक्शनल ग्रुप अलग अलग ही होंगे। और दूसरी बात है डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन सेम होगा। यहाँ पे मैं एक H2 डालूं तो मेरा काम हो जाता है, यहाँ पे भी एक H2 डालूं तो मेरा काम हो जाता है। काम हो जाता है मतलब वो एक फॉर्मूला में कन्वर्ट हो जाएगा जो लीनियर ओपन चेन स्ट्रक्चर और वो भी सैचुरेटेड स्ट्रक्चर का फॉर्मूला होगा। अदरवाइज मैंने आपको बोला था एक पाई बॉन्ड है तो एक डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन है, एक रिंग है तो भी 1 होगा degree of unsaturation. Is that clear, है ना? तो इसमें यदि मैं यहाँ पे पाई बॉन्ड तोड़ूंगी तो एक H यहाँ डाल दूंगी, एक H डाल दूंगी, मतलब मेरे को एक H2 डालना पड़ गया। यहाँ पे भी मैं H2 डालूंगी यदि स्ट्रेट चेन बनाना है मुझे तो एक H2 डालने से मेरा काम हो जाएगा। ओके, अब हमारे पास एक और केस बनता है, एक और एग्जाम्पल है, केस तो क्या है वो एक और एग्जाम्पल है। यदि मैं ऐसे ले लूं, ये एल्काडाइन हो गया और एक बाइसाइक्लिक स्ट्रक्चर ले लूं। इस बाइसाइक्लिक स्ट्रक्चर में आपको पता है यहाँ पे मैं दो हाइड्रोजन लगाऊंगी, यहाँ पे भी दो हाइड्रोजन लगाऊंगी, यहाँ पे एक हाइड्रोजन लगेगा, यहाँ पे दो लगेंगे, यहाँ पे दो लगेंगे और यहाँ पे एक लगेगा। मतलब टोटल कितने हो गए यहाँ पे 6 कार्बन है, H10। यहाँ पे आप देखो ये CH2, ये एक H, ये दो H, यहाँ पे दो H, यहाँ पे एक H, यहाँ पे दो H। तो आप यदि ये दोनों स्ट्रक्चर को अलग करो तो यहाँ पे भी C6H10 देख रहे हो आप, यहाँ पे ये एल्काडाइन है और ये बाइसाइक्लिक कंपाउंड है। तो एल्काडाइन और बाइसाइक्लिक कंपाउंड एक रिंग स्ट्रक्चर है और एक स्ट्रेट चेन स्ट्रक्चर है, इसको भी रिंग चेन आइसोमर्स बोलेंगे। और यहाँ पे डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन कितना आ रहा है, देखो दो डबल बॉन्ड है ना, तो डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन हो गया 2। यहाँ पे दो रिंग है ना, तो डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन हो गया 2। इसके अलावा यदि मैं C4H10 में दो H2 डालूंगी, या इधर C, यहाँ पे C6H10 है, ये भी C6H10 है, यदि मैं इसमें दो H2 डालूंगी तो C6H क्या बन जाएगा 14।
C6H14। और हमें पता है हेक्सेन जो स्ट्रेट चेन हेक्सेन है उसका फॉर्मूला C6H14 होता है। तो आपके पास दो कॉन्सेप्ट हो गए डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन के लिए कि आपने कितने हाइड्रोजन डाले। इस दोनों स्ट्रक्चर में यदि मैं दो दो मॉलिक्यूल हाइड्रोजन के डालती हूं तो ये C6H14 हो जाता है, मतलब हेक्सेन का फॉर्मूला बन जाता है। उसके अलावा यहाँ पे दो पाई बॉन्ड है तो मैं इस पाई बॉन्ड के क्रॉस एक H2 डालूंगी, इस पाई बॉन्ड के क्रॉस एक H2 डालूंगी, इससे उसका डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन 2 है। और ये बाइसाइक्लिक कंपाउंड है, इसमें भी यदि मैं 2H2 डालूंगी तो ये यहाँ पे ये अनसैचुरेटेड कंपाउंड या जो साइक्लिक स्ट्रक्चर है वो सैचुरेटेड कंपाउंड में कन्वर्ट हो जाएगा, इसलिए इनका डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन is 2। तो आप समझ गए होंगे फंक्शनल ग्रुप्स अलग अलग होंगे, स्ट्रक्चरल फॉर्मूला अलग अलग होगा, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होगा और डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन सेम होगा, तब हम उन स्ट्रक्चर्स को बोलेंगे रिंग चेन आइसोमर्स। एक ओपन चेन होगा, एक रिंग में होगा, एक ओपन चेन एक रिंग, दोनों के फंक्शनल ग्रुप्स अलग अलग, दोनों के मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम एंड दोनों का डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन भी सेम। ठीक है, तो ये एग्जांपल्स हो गए रिंग चेन आइसोमेरिज्म से। इसी टाइप का एक और आइसोमेरिज्म है, ये मैं फोर्थ टाइप का आइसोमर ले रही हूं, वो है फंक्शनल आइसोमर। अब फंक्शनल आइसोमर जो नाम से ही आपको दिखाई दे रहा है, you can guess from the word itself कि वहां पे फंक्शनल ग्रुप्स अलग होंगे ही होंगे, they have different functional groups. यहां पे फर्स्ट केस चलो अपन ले लेते हैं, इसका फर्स्ट केस जो होगा वो अपन लेते हैं, चलो अल्कोहल के साथ ईथर्स का, अल्कोहल और ether, they will be called functional isomers. इनका जनरल फॉर्मूला होगा CnH2n+2O, CnH2n+2O। ये एक दूसरों के फंक्शनल आइसोमर्स होंगे। फॉर एग्जाम्पल यदि मैं ले लेती हूं CH3 CH2OH, ये अल्कोहल है, तो ether इसका होगा CH3OCH3। तो जनरल इसका आप इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला देख रहे हो तो क्या आ रहा है, C2H6O। With the same formula you can have two compounds having two different functional groups. ऐसे ही हम कोई सा भी स्ट्रक्चर ले सकते हैं जहां पे अल्कोहल और ether होंगे with the same molecular formula. तो एक ये केस बनता है। दूसरा केस बन सकता है एल्डिहाइड, कीटोन और इसके साथ होगा अनसैचुरेटेड अल्कोहल।
तो इसका जनरल फॉर्मूला क्या हो जाता है? CnH2nO। For example यदि अपन लेते हैं C3H6O, इसके कौन कौन से स्ट्रक्चर्स बन सकते हैं? यदि मैं एल्डिहाइड लेती हूं तो मेरे पास होता है CH3 CH2 CHO, ये एल्डिहाइड हो गया। यदि मैं कीटोन लेती हूं तो मेरे पास होता है CH3 C double bond O CH3। और यदि मैं अनसैचुरेटेड अल्कोहल लेती हूं तो मैं लेती हूं CH2 double bond C OH CH3। तो ये तीनों का फॉर्मूला सेम है, पर तीनों में फंक्शनल ग्रुप अलग अलग हैं। ये एल्डिहाइड है, ये कीटोन है, ये एल्किनॉल है, इसमें डबल बॉन्ड भी है और OH भी है। तो ये तीनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, पर क्योंकि फंक्शनल ग्रुप्स अलग अलग हैं इसलिए हम इनको फंक्शनल आइसोमर्स बोलते हैं। तो अभी हमारे पास अल्कोहल ether हुआ, फिर हमारे पास aldehyde, ketone and unsaturated alcohol हुआ। अब नेक्स्ट अपन लेते हैं फंक्शनल आइसोमर का थर्ड केस जो बनता है वो है acids, ester and hydroxy aldehyde और कीटोन। और इनका जनरल फॉर्मूला क्या होगा? CnH2nO2। For example यदि अपन लेते हैं first case CH3 CH2 COOH, तो फॉर्मूला क्या हो गया? C3H6O2। ये एसिड था। अब इसी का एस्टर ले यदि तो CH3, इसमें भी देखो 1 2 3 कार्बन है, 6 हाइड्रोजन है और O2। और यदि इसी का हम बना दें, इसमें भी देखो 1 2 3 कार्बन है, हाइड्रोजन 3 3 6 एंड O2। इसको देखोगे तो इसमें भी C3H6O2। तो अब आप ये देखो कि तीनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है पर फंक्शनल ग्रुप्स अलग अलग है। यहाँ पे ये एसिड है, यहाँ पे ये एस्टर है, यहाँ पे ये एल्डिहाइड है, साथ में हाइड्रोक्सी है, यहाँ पे ये कीटोन है और साथ में हाइड्रोक्सी है। तो कौन कौन से ग्रुप ये हो गए फिर जो same functional, they will be called functional isomers of each other. They can be acid, they can be ester, they can be hydroxy aldehyde and it can be hydroxy ketone. They have the same molecular formula CnH2nO2, बट अलग अलग फंक्शनल ग्रुप्स हैं। कौन कौन से फंक्शनल ग्रुप्स है? अभी तक अपन ने जो जो फंक्शनल आइसोमर्स किए, पहले में क्या केस लिया था हमने, अल्कोहल के साथ ether. फिर सेकेंड में हमने क्या लिया था, aldehyde, ketone and unsaturated alcohols. Aldehyde, ketone and unsaturated alcohols को एक फैमिली में ले लिया था। अब हमने थर्ड केस लिया है जहां पे एसिड है और एस्टर है और हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और हाइड्रोक्सी कीटोन है, तो ये एक और हो गया। अब अपन फोर्थ केस लेते हैं फंक्शनल आइसोमर का। जो फोर्थ केस होगा उसमें अपन ले लेते RCN and RNC। ये क्या है? ये नाइट्राइल है, ये नाइट्राइल है और ये क्या है, आइसोनाइट्राइल या कार्बाइल अमीन, है ना। हमने nomenclature में किया था, इसको हम जब CN रहता है तो हम उसको कहते हैं नाइट्राइल, और जब NC हो जाता है तो हम उसको कहते हैं आइसोनाइट्राइल, आइसोसाइनाइड या कार्बाइल अमीन। तो इनको भी हम ले लेंगे फंक्शनल आइसोमर्स में। फिर फिफ्थ केस होगा जब हमारे पास RNO2 होगा और साथ में होगा RONO। इस केस को भी हम बोलेंगे फंक्शनल आइसोमर से, एक नाइट्राइट है और एक है nitro group, nitrite and nitro group. Nitrite, ये नाइट्रो ग्रुप है और ये नाइट्राइट है। फिर हम ले सकते हैं अमाइड एंड ऑक्साइम। अमाइड और ऑक्साइम, जैसे मेरे पास है CH3, CH2, C double bond O, NH2। You all know, इसको हम अमाइड लिंकेज बोलते हैं। इसी के साथ यदि मैं कर दूं CH3, CH2, C double bond NHOH। अब इसमें देखो 1 2 3 कार्बन है, C3, H कितने हैं 7, O है और N है। यहां पे देखो 1 2 3 कार्बन है, ये छटेगा यहां से, यहां पे भी 7 हाइड्रोजन है, O है और N है। ये अमाइड है, ये ऑक्साइम है। They have the same molecular formula but functional group बिल्कुल अलग अलग है। ये ऑक्साइम कहलाता है, this is called oxime and this is called amide. तो अमाइड और ऑक्साइम भी फंक्शनल ग्रुप्स में आएंगे। उसके बाद हमारे पास जो आएंगे वो होंगे Alkadiene and alkyne. जैसे मेरे पास है CH2 double bond CH single bond CH double bond CH2, इसके साथ मेरे साथ हो सकता है CH3 C triple bond C CH3। इसमें भी आप देख लो C4H6, यहाँ पे भी देख लो C4H6, they have same molecular formula but it's a alkadiene, यहाँ दो डबल बॉन्ड है और एक यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड है। फिर एक और केस जो आएगा वो आएगा सब्स्टिट्यूट अमीन्स। अमीन्स मतलब 1 degree, 2 degree and 3 degree amines, they are also functional isomers of each other. For example, if I have CH3, CH2, CH2, NH2, ये है प्राइमरी अमीन। NH2 होना मतलब प्राइमरी अमीन। फिर आपके पास है CH3, CH2, N, फिर H और CH3। NH है मतलब ये सेकेंडरी अमीन है, ये प्राइमरी अमीन है और ये सेकेंडरी अमीन है। और फिर मेरे पास है CH3, N, यहाँ पे भी CH3, यहाँ पे भी CH3। This is tertiary amine. तो तीनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, एक प्राइमरी अमीन है, एक सेकेंडरी अमीन है और एक टर्शियरी अमीन है, इसलिए इनको भी हम बोलेंगे फंक्शनल आइसोमर्स। और उसके बाद जो लास्ट कैटेगरी है वो होगी ROH and phenolic alcohols. अब इसका एग्जाम्पल होगा, यदि मैं बेंजीन रिंग पे OH लगा देती हूं, एक डायरेक्ट OH लगा देती हूं और एक ऐसे लगा देती हूं, तो यहां पे आप देखोगे ये R group पे OH लगा, बेंजीन रिंग पे नहीं लगा है, और यहां पे बेंजीन रिंग पे डायरेक्टली OH लगा है। तो ये हमें एलिफेटिक अल्कोहल की प्रॉपर्टीज इधर से दे सकता है और ये हमें एरोमेटिक अल्कोहल्स की प्रॉपर्टी दे सकता है, इसलिए इसको भी हम फंक्शनल आइसोमर्स में लेंगे। तो ओवरऑल यदि आप देखते हो तो फंक्शनल आइसोमर्स की हमारे पास में 9 कैटेगरीज आ रही हैं। वो 9 कैटेगरीज कौन कौन सी एक बार अपन रिवाइज कर लेते हैं। पहली कौन सी थी? ether and alcohol. दूसरी कौन सी थी? Aldehyde, ketone and unsaturated alcohols. तीसरी कैटेगरी हमारे पास है acid, ester, hydroxy aldehyde, hydroxy ketone. Fourth category है मेरे पास RCN और RNC। Fifth category है RNO2 और RONO। Sixth category है अमाइड एंड ऑक्साइम। सेवेंथ में मैंने लिया है एल्काडाइंस एंड एल्काइन। फिर है 1 degree, 2 degree, 3 degree amines और फाइनली फिर है अल्कोहल एंड फिनोलिक अल्कोहल। ये सारे आते हैं फंक्शनल आइसोमर्स में। यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप अलग है, पर इसके पहले जब अपन ने रिंग चेन आइसोमर पढ़ा था वहां पे भी मैंने बोला था कि फंक्शनल ग्रुप्स अलग अलग है, इसलिए जब भी हमारे पास किसी क्वेश्चन में ऑप्शन होगा, यदि रिंग चेन आइसोमर और फंक्शनल आइसोमर दोनों है और एक ही चॉइस मांगी है तो आप रिंग चेन करोगे, यदि दोनों चॉइस मांगी है तो दोनों ले लोगे, और फिर कुछ भी नहीं है फंक्शनल आइसोमर है तो मतलब ये हुआ कि यदि आपके पास रिंग चेन, मतलब प्रायोरिटी किसको देनी है, रिंग चेन आइसोमर को आपको प्रायोरिटी देनी है फंक्शनल आइसोमर के ऊपर। यदि रिंग चेन और फंक्शनल आइसोमर दोनों है तो फिर आपका ऑप्शन यदि एक ही पूछा है तो रिंग चेन आइसोमर दोगे। यदि वो बोथ वाला ऑप्शन भी हुआ तो फिर आप इसको रिंग चेन आइसोमर भी बोल सकते हो और फंक्शनल आइसोमर्स भी बोलते हो। और यदि आपके पास रिंग चेन आइसोमर नहीं है और सिर्फ फंक्शनल आइसोमर है तो फिर आपको फंक्शनल आइसोमर मार्क करना पड़ेगा। इसका मतलब ये हुआ कि फंक्शनल आइसोमर और रिंग चेन आइसोमर यदि दोनों पॉसिबिलिटीज हैं तो हमें प्रायोरिटी किसको देनी है, हमें प्रायोरिटी देनी है रिंग चेन आइसोमर को देनी है compare to functional isomer. Do you understand? कुछ केसेस ऐसे मिलेंगे जो आपको लगेगा अरे ये तो रिंग चेन भी है और ये तो फंक्शनल आइसोमर भी है, तो हमें प्रायोरिटी देनी वो दोनों है, पर प्रायोरिटी यदि हमसे मांगी गई कि भाई किसको दोगे फर्स्ट प्रायोरिटी में, क्या आंसर होना चाहिए आपका, तो फर्स्ट प्रायोरिटी में हमारा आंसर होना चाहिए रिंग चेन आइसोमर। ओके, उसके बाद हमारे पास सेकेंड चॉइस होगी कि वो फंक्शनल आइसोमर्स भी हैं। ये आप अच्छी तरह नोट कर लो कि रिंग चेन आइसोमर को हमें फंक्शनल आइसोमर के ऊपर प्रायोरिटी देनी है। जब बहुत सारे केसेस ऐसे मिलेंगे जहां पे सेम एग्जांपल्स दोनों में आ रहे होंगे, वो रिंग चेन के भी हो रहे होंगे और वो फंक्शनल आइसोमर के भी हो रहे होंगे।